बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं Astro Tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में हम आपको बताएंगे मेष से लेकर मीन राशि का राशिफल, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी। पंचांग बताएंगे, दिन का हाल बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे कि ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन में बड़ा बदलाव लेकर आएगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है शनिवार का, तारीख है 11 दिसंबर 2021, मार्गशीर्ष शुक्ल अष्टमी पर चंद्रमा कुंभ राशि और पूर्व भाद्रपद नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा एक, शुभ रंग रहेगा लाल, शुभ दिशा रहेगी पूर्व, राहु काल रहेगा सुबह नौ सैंतालीस से लेकर ग्यारह बजकर छह मिनट तक। पंचक रहेंगे दिन रात। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा दोपहर दो बजकर दस मिनट से लेकर शाम को तीन बजकर छप्पन मिनट तक। और विशेष क्या है, मार्गशीर्ष दुर्गाष्टमी है, बड़ा विशेष दिन है। और शनिवार पर जिस दिन दुर्गाष्टमी होती है उसमें काली का पूजन किया जाता है विशेष रूप से। और मार्गशीर्ष महीना ही मूलतः मंगल को समर्पित है, शक्ति को समर्पित है। और हमारा जो विशेष उपाय है वो भी कालिका से ही जुड़ा हुआ है। बहुत ही खास हम आपको उपाय बताने जा रहे हैं और ये उपाय जो है वो शत्रु नाश के लिए है। क्या आपके जीवन में शत्रु आपको परेशान करते हैं? तो हम शत्रु का नाश नहीं करेंगे, शत्रुता का ही नाश कर देंगे। उसके लिए राशिफल आपको आखिर तक देखना पड़ेगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करेंगे। राशि नंबर एक मेष यानी कि एरीज के साथ में। मेष राशि वालों, नए विचारों से भरे रहेंगे, काम में उम्मीद से ज़्यादा लाभ होगा, जिंदगी के प्रति नज़रिए में बदलाव आएगा, सकारात्मक विचार से दूसरों को फायदा होगा। उपाय ये करें कि लक्ष्मी जी के आगे घी का दीपक जलाएं। शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। बात करते हैं राशि नंबर दो वृष यानी टॉरस की। भाग्य का साथ मिलेगा, काम की गति बढ़ेगी, बड़ा मुनाफा होगा, कार्यक्षेत्र को बढ़ाने की योजना बनाएंगे, सहकर्मी सहयोग करेंगे, लोग काम से प्रभावित होंगे। उपाय ये करें कि फिटकरी का टुकड़ा जल में प्रवाहित करें। शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। बात करेंगे तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनाई की। मिथुन राशि वालों, अच्छी खबर मिलेगी, मान सम्मान में वृद्धि होगी, कामकाज तुरंत पूरा होगा, योजना अनुसार काम करना सफल रहेगा, विज्ञान के छात्रों को बड़ा लाभ होगा। उपाय ये करें कि घर के बाहर जाते समय अपने साथ इलायची के दाने रखें। शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। कारोबारी उतार चढ़ाव रहेगा, कामकाज में बदलाव करेंगे, खास व्यक्ति की राय लाभ देगी, जल्दबाजी में कोई काम ना करें, परिजनों के साथ घूमने जाएंगे। उपाय ये करें कि गणेश जी को लड्डू चढ़ाएं। शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। बात करते हैं पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की। कामकाज पर ध्यान दें, अधूरे काम पूरे करेंगे। सीनियर से बहस की स्थिति बनेगी। साझेदार के साथ तालमेल बनाकर चले। लेन देन में भागीदार से सलाह लेंगे। उपाय ये करें कि मंदिर में मूंग की दाल दान करें। शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। छठी राशि कन्या यानी वर्गो की बात करेंगे। करियर संबंधी शुभ समाचार मिलेंगे। आसपास का माहौल अच्छा रहेगा। परिजनों का सहयोग मिलेगा। प्रेमी से उपहार मिलेगा। कानूनी मामले पक्ष में रहेंगे। उपाय ये करें कि मां लक्ष्मी को लाल फूल अर्पित करें। शुभ अंक रहेगा छह, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। बात करेंगे सातवीं राशि तुला यानी लिब्रा की। तुला राशि वालों शारीरिक रूप से खुद को स्वस्थ बनाए रखेंगे। खर्चों में वृद्धि होगी। बच्चों के साथ बाजार जाएंगे। सीनियर से सलाह लेना उचित रहेगा। गुस्से पर नियंत्रण रखें। उपाय ये करें कि मंदिर में नारियल का दान करें। शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी। आठवीं राशि वृश्चिक की बात करेंगे यानी कि स्कॉर्पियो की। दफ्तर में पक्ष रखेंगे। कार्यक्षेत्र में तरक्की होगी। मेहनत वाले काम में सफलता मिलेगी। आर्थिक स्थिति मजबूत रहेगी। उधार दिया हुआ पैसा वापस मिलेगा। उपाय ये करें कि तुलसी के पौधे में जल चढ़ाएं। शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। नवी राशि धनु यानी सजिटेरियस की बात करेंगे। नए कारोबार की योजना बनेगी। क्षमता के बल पर सफलता मिलेगी। सारे काम मन मुताबिक पूरे होंगे। पारिवारिक रिश्ते मजबूत होंगे। परिजनों को उपहार देंगे। उपाय ये करें कि कुत्ते को रोटी खिलाएं। शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। बात करेंगे दसवीं राशि मकर यानी कि केप्रिकॉन की। मकर राशि वालों देखिए अत्याधिक व्यस्त रहेंगे। नज़दीकी रिश्तों में खटास आएगी। सबके साथ प्रेम भाव बनाकर रखें। प्रेम जीवन में परेशानी आएगी। कारोबार में मेहनत ज़्यादा करेंगे। उपाय ये करें गाय को रोटी खिलाएं। शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। बात करेंगे ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि अक्वेरियस की। कुंभ राशि वालों, कुंभ राशि वालों स्वास्थ्य ठीक रहेगा। साफ छवि से बड़ा फायदा होगा। सहकर्मियों का सहयोग रहेगा। जीवन साथी के साथ घूमने जाएंगे। मेडिकल के जो स्टूडेंट्स हैं, जो छात्र हैं, उनको सफलता मिलेगी। उपाय ये करें कि ज़रूरतमंद को भोजन कराएं। शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। बात करेंगे बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की। मीन राशि वालों व्यापार में लाभ होगा। लोगों की बातों को ध्यान से सुनेंगे। काम की रूपरेखा में बदलाव करेंगे। जीवन साथी से काम के लिए सलाह लेंगे। किसी समारोह में भी जाएंगे। उपाय ये करें कि मंदिर में हरी सब्जी का दान करें। शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का। देखिए मार्गशीर्ष की विशेष दुर्गाष्टमी है, बहुत खास दिन है और ऐसे में देवी महाकाली का पूजन किया जाता है। तो क्या करें आप, देवी महाकाली का पूजन करें और भोजपत्र पर काजल से, अगर भोजपत्र ना मिले तो किसी भी कागज पर काजल से शत्रु का नाम लिखकर देवी कालिका पर चढ़ाएं और चढ़ी हुई जो सामग्री है, जो आपने पेपर चढ़ाया है, उस सामग्री को देवी के निमित्त कर्पूर से जला दें और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें, क्रीम कुरुकुलाय नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, शत्रुता का नाश होगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहें Astro Tak. इजाज़त दीजिए इस उम्मीद के साथ कि हम सभी का आने वाला भविष्य सुखद, सुंदर और स्वर्णिम हो। नमस्कार, नमः शिवाय।